Karan johar पर इल्ज़ाम है कि वो इंडस्ट्री में नेपोटिज्म को बढ़ावा देते हैं, सिर्फ इंडस्ट्री किड्स को ही अपनी फिल्मों में चांस देते हैं और यहाँ पर जो बाहर से आते हैं उन्हें ऐसा फील करवाते हैं कि वो आउटसाइडर है और Karan की कंपनी सिर्फ Stars के साथ ही काम करती है। Karan johar को ऐसे में काफ़ी नफरत झेलनी पड़ रही है। लेकिन Karan से नफरत करने की जो ये बात है ये सिर्फ अब नहीं है, बल्कि कई सालों से इंडस्ट्री के कई बड़े Stars हैं जो Karan से नफरत करते हैं और जिन्हें Karan johar अपना दुश्मन मानते हैं। तो आज हम उन पांच लोगों के बारे में बात करेंगे जिनकी Karan johar से कड़ी दुश्मनी है। इसमें सबसे पहला नाम आता है salman khan का। salman khan हमें Karan johar की फिल्म कुछ कुछ होता है में एक कैमियो करते नजर आए थे, लेकिन उसके बाद कभी भी salman khan Karan johar की किसी भी फिल्म का हिस्सा बने हुए नजर नहीं आए। salman khan ने बॉलीवुड के हर एक डायरेक्टर के साथ काम किया है, हर बड़े बैनर के साथ काम किया है। फिर ऐसा क्या है कि Karan के साथ कुछ कुछ होता है जैसी फिल्म में काम करने के बावजूद कभी भी Karan johar ने salman khan के साथ काम नहीं किया? इसका पहला कारण है Karan की shahrukh के साथ गहरी दोस्ती और shahrukh को हमेशा फेवर करना। हम सब जानते हैं कि Karan johar के बॉलीवुड में अगर कोई सबसे पहले फेवरेट स्टार थे तो वो थे shahrukh khan ही, और shahrukh को लेकर ही Karan johar ने अपनी सबसे बड़ी फिल्में बनाई है। तो Karan का shahrukh की तरफ यही झुकाव दूसरे एक्टर्स को सौतेलापन लगता था और लगता था कि Karan तो सिर्फ अपनी फिल्मों में shahrukh को ही लेता है, इसीलिए सलमान कभी भी Karan को नहीं पसंद करते थे। हालांकि पिछले कुछ सालों में ऐसी खबरें आई कि salman khan और Karan johar साथ में फिल्म कर सकते हैं। Karan johar ने अपनी फिल्म शुद्धि सलमान को ऑफर की थी, लेकिन सलमान ने इस फिल्म के लिए Karan को डायरेक्टली मना नहीं किया। सलमान ने कुछ महीनों का समय लिया, Karan से कुछ फॉलोअप्स करवाए और फाइनली काफ़ी टाइम तक, काफ़ी महीनों तक Karan को इंतज़ार करवाने के बाद सलमान ने Karan को इस फिल्म को करने से मना कर दिया। और सलमान ने तब अपने क्लोज फ्रेंड से भी कहा था कि सलमान ने कब से अपने माइंड में क्लियर किया हुआ है कि वो Karan johar के साथ कभी काम नहीं करेंगे। इसके बाद एक और खबर आई थी जब सलमान और Karan साथ में काम करने वाले थे, एज ए डायरेक्टर एक्टर नहीं बल्कि as a producer. Karan Johar Salman के जीजू आयुष को लॉन्च करने वाले थे और तब कहा जा रहा था कि ये दोनों मिलकर एक फिल्म को प्रोड्यूस करेंगे जिसमें आयुष होंगे, लेकिन बाद में Karan ने बैकआउट कर दिया और उन्होंने आयुष को लॉन्च ही नहीं किया। यही कारण है कि ये दोनों कभी भी साथ में नहीं आए और इनके बीच में दूरियां आज भी कायम है। ये दोनों एक दूसरे को ज्यादा पसंद नहीं करते हैं। इस लिस्ट में सेकंड नाम आता है हमारे बॉलीवुड के मिस्टर परफेक्शनिस्ट आमिर खान का।
आमिर खान जो इंडस्ट्री में इतनी फिल्में दे चुके हैं, बेहतरीन फिल्में दे चुके हैं, इनकी फिल्में ऑस्कर्स के लिए जा चुकी है, इतने बड़े एक्टर के साथ भी karan johar ने कभी भी काम क्यों नहीं किया, ये वाकई में एक बहुत बड़ा सवाल है। इसका पहला रीजन वही कि Karan का हमेशा फेवर shahrukh khan को ही रहता था और सब जानते हैं कि shahrukh khan और आमिर खान में कड़ी टक्कर थी, इसीलिए आमिर खान karan johar को shahrukh को फेवर करने के कारण कभी भी पसंद नहीं करते थे। इनफैक्ट जब कभी खुशी कभी गम की स्पेशल स्क्रीनिंग लगाई गई थी और वहां पर आमिर खान भी मौजूद थे, आमिर खान हमेशा अपना माइंड स्पीक करते हैं और उन्हें कभी खुशी कभी गम फिल्म पसंद ही नहीं आई थी। ऐसे में रिव्यूज देने से बचने के लिए आमिर खान इस प्रीमियर से जल्दी चले गए, क्योंकि वो किसी के भी बारे में खराब नहीं कहना चाहते थे। उन्हें ये फिल्म जरा भी पसंद नहीं आई थी, लेकिन इस फिल्म में आधी इंडस्ट्री काम कर रही थी, इसीलिए आमिर खान उस फिल्म के रिव्यू दिए बिना ही वहां से चले गए। आमिर खान हालांकि Karan के शो कॉफी विद Karan में नजर जरूर आए और उस दौरान karan johar ने उनसे पूछा था कि आपने मेरे शो में आने में इतना टाइम क्यों लगाया। तब आमिर खान ने कहा, मैं तुम्हें ठीक से जानता नहीं हूं और तुम्हारे बारे में मैंने अब तक जितना भी सुना है वो गलत ही सुना है, इसीलिए मैं इतने टाइम तक तुम्हारे शो पर नहीं आया। ये पहली बार था जब आमिर खान ने karan johar को उनके ही शो पर बैश कर दिया था और ऐसा एक बार और हुआ। तब जब karan johar ने एक स्मार्ट क्वेश्चन आमिर खान से पूछा कि इंडस्ट्री की वो कौन सी चीज़ है जो आपको अच्छी नहीं लगती है लेकिन फिर भी आपको प्रिटेंड करना पड़ता है कि ये चीज़ अच्छी है, तब आमिर खान ने विदाउट एनी सेकेंड्स लिए जवाब दिया, तुम्हारा शो। तो कुछ इस तरह से आमिर खान ने कंगना की तरह Karan के ही शो में उनको उनके ही मुंह पर सुना दिया था। वेल, इसी दौरान जब Karan और आमिर के रिश्ते कुछ ठीक चल रहे थे, तब karan johar ने आमिर को एक फिल्म ऑफर की थी। पीरियड ड्रामा ये फिल्म थी और कहा जा रहा था कि केसरी ये फिल्म थी जो कि उनके फादर का सपना था, इसीलिए ये फिल्म वो आमिर खान को लेकर ही बनाना चाहते थे, क्योंकि आमिर खान को ही दिमाग में रखकर इस फिल्म को उन्होंने लिखवाया था और आमिर खान ने इनिशियली इस फिल्म के लिए हाँ भी कह दिया था। लेकिन बाद में इलेवेंथ आवर पर कहा जाता है कि आमिर खान ने karan johar को डिच किया और इस फिल्म में काम नहीं किया। फाइनली उन्हें akshay kumar को लेकर बनानी पड़ी फिल्म केसरी। karan johar के दुश्मनों की लिस्ट में तीसरा नाम आता है उनकी बेस्ट फ्रेंड kajol और उनके हस्बैंड ajay devgn का। जी हाँ, kajol, जिनके साथ कुछ कुछ होता है फिल्म से इनके सफर की शुरुआत हुई और आगे जाकर इन्होंने कई सुपरहिट फिल्में दी। Karan और kajol की दोस्ती की इंडस्ट्री में मिसालें दी जाती है। वहीं अगर बात करें ajay devgn और Karan की, तो उनके रिश्ते कभी भी ठीक थे ही नहीं। यही कारण है कि ajay devgn जो कि इतने सक्सेसफुल एक्टर है, टॉप पर होने के बावजूद कभी भी वो Karan के साथ उनकी फिल्म में नजर नहीं आए। हालांकि उन्होंने काल और सिम्बा जैसी फिल्मों में काम जरूर किया है, लेकिन इसके अलावा वो कभी भी Karan की किसी फिल्म में नजर नहीं आए। कहा जाता है कि ajay devgn की सोच karan johar की फिल्मों की सोच से बिल्कुल अलग चलती है। kajol की भले ही उनसे बहुत अच्छी दोस्ती हो, लेकिन वो Karan को कुछ खास पसंद नहीं करते हैं। और इस दोस्ती में ऑफिशियल दरार तब आ गई जब ए दिल है मुश्किल और शिवाय दोनों ही साथ में रिलीज होने वाली थी और तब ajay devgn ने ट्विटर पर एक ऑडियो रिलीज किया जिसमें के आर के ने ये बात कबूली थी कि karan johar ने उन्हें 25 लाख रुपए दिए हैं ए दिल है मुश्किल की तारीफ करने के लिए और शिवाय को बैश करने के लिए। तो तब Karan का असली चेहरा ajay devgn ने सोशल मीडिया पर ला दिया था और तब उसी क्लिप को उनकी बेस्ट फ्रेंड kajol ने भी शेयर किया था और कहा था I am shocked. तो यहीं से Karan के रिश्ते ajay devgn के साथ तो वैसे ही ठीक नहीं थे, लेकिन kajol के साथ भी खराब हो गए थे। इस लिस्ट में चौथा नाम आता है kangana ranaut का। जी हाँ, kangana ranaut के बारे में सब जानते हैं कि कंगना ने बॉलीवुड में कई साल स्ट्रगल किया और उसके बाद उन्होंने अपना नाम बनाया और वो नेशनल अवार्ड विनिंग एक्ट्रेस बनी। इतना कमाने के बाद कंगना एलिजिबल हुई Karan के शो में जाने के लिए। जी हाँ, जब तक कंगना बॉलीवुड में स्ट्रगल कर रही थी तब तक Karan ने कभी भी अपने शो पर kangana ranaut को नहीं बुलाया, लेकिन बाद में जब कंगना स्टार बन गई तब Karan ने कंगना को उनके शो पर इनवाइट किया और वाकई में कंगना ने आकर Karan को उनके शो पर आकर मुंह पे वो बात कही जो कोई भी स्टार किड या जो Karan के साथ काम करना चाहता है वो नहीं कहता। कंगना ने karan johar को बताया कि किस तरह से वो नेपोटिज्म करते हैं, किस तरह से वो स्टार किड्स के साथ ही काम करते हैं और किस तरह से कंगना जो कि इंडस्ट्री में सालों से है उनको कभी भी Karan ने ना अपनी फिल्म के लिए ऑफर किया और ना ही अपनी पार्टीज में बुलाया। तो इस तरह से कंगना ने तब Karan के साथ ये नेपोटिज्म की जंग छेड़ दी थी। इस जंग को कंगना आज भी लड़ रही है और टाइम टाइम पर वो Karan का असली चेहरा लोगों के सामने लाने की कोशिश करती है अपनी वीडियोस में। और last but not the least इस लिस्ट में नाम आता है उस Superstar का जिसने नाइन्टीज को रूल किया है, जिसने हमारी इंडस्ट्री को बेहतरीन फिल्में दी है और इनकी फिल्में बॉक्स ऑफिस पर ज़बरदस्त कमाई करती थी। प्रोड्यूसर्स इनकी फिल्मों पर आंख बंद करके पैसा लगाते थे। जी हाँ, 35 सालों से ये इंडस्ट्री में है। बात करेंगे govinda की। govinda का करिश्मा क्या है ये हम सब जानते हैं। नाइन्टीज में उन्होंने खान्स, कपूर्स, कुमार्स सबको टक्कर दी थी। एक टाइम पर अमिताभ बच्चन के करियर को ऊपर लाने के लिए govinda को यूज किया गया था फिल्म बड़े मियाँ छोटे मियाँ में। तो कुछ इस तरह का पावर था govinda में।
इतनी सुपरहिट फिल्में देने के बावजूद, इंडस्ट्री में इतने लंबे टाइम तक नंबर वन पर टिके रहने के बावजूद भी govinda Karan के शो के लिए एलिजिबल ही नहीं है। इनफैक्ट karan johar ने कभी भी govinda को अपनी फिल्म के लिए तो ऑफर किया ही नहीं और ना ही अपने शो पर बुलाया है। वो शो जहां पर नया से नया स्टार आ जाता है, वो शो जहां पर वो एक्टर्स भी नजर आ जाते हैं जिन्होंने मात्र एक फिल्म की हो, यहाँ पर स्पोर्ट्स पर्सनैलिटी नजर आ जाती है, लेकिन इस शो पर govinda को कभी भी इनवाइट नहीं किया गया। govinda से भी इस बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि karan johar तो उन्हें बहुत ज़्यादा खतरनाक लगते हैं और इस इंडस्ट्री में भयंकर तरीके के कैंप्स चलते हैं जो लोगों को निकालने की कोशिश करते हैं। ये कैंपिज्म और ये groupism की बात govinda ने भी अपने इंटरव्यूज़ में कई बार कही है। लेकिन अब इन बातों को सीरियसली लेके माहौल को बदलने की कोशिश की जा रही है, तब जब एक इंसान ने इस groupism और कैंपिज्म के चलते अपनी जान गंवा दी। और साथ ही सोचने वाली बात तो ये भी है कि हम स्टार किसे मान रहे हैं, जो फिल्मों में अच्छा काम करता है, दमदार एक्टिंग करता है, या फिर जो Karan के शो और उनकी पार्टीज में जाता है। कौन है आपके लिए स्टार? कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करें। Bollywood Thikana पर अभी के लिए बस इतना ही।